राधे राधे, भगवान की कृपा से आप सब अच्छे होंगे। आज के वीडियो में मैं आपको शीतला अष्टमी के बारे में बताऊंगी। शीतला अष्टमी 14 मार्च मंगलवार को मनाई जाएगी। वैसे तो चार मंगलवार को शीतला अष्टमी मनाई जा सकती है। होली के बाद जो चार मंगलवार आते हैं उसमें शीतला अष्टमी मनाई जा सकती है, लेकिन जो सबसे पहला मंगलवार आता है वो ही ज़्यादा मान्य होता है। इसी दिन ही ज़्यादा लोग माँ शीतला की पूजा करते हैं। ये व्रत माँ से प्रार्थना करने के लिए होता है कि माँ तुम हमारे घर में धन धान्य की वृद्धि करना और बच्चों की रक्षा करना। ये व्रत इसलिए भी रखा जाता है कि फिर माता का प्रकोप बच्चों पे नहीं होता। जो बच्चों को माता निकलती है वो फिर बच्चों पे माता अपना प्रकोप नहीं करती, इसलिए माता का पूजन किया जाता है। इस दिन माता को ठंडी रोटी का ही भोग लगाया जाता है। जैसे सोमवार वाले दिन तेरह मार्च को सप्तमी वाले दिन ठंडा भोजन बनाकर रखा जाता है और वो फिर अगले दिन सुबह माता की पूजा करके माता को भोग लगाया जाता है और ठंडी लस्सी के छींटे बच्चों पर मारे जाते हैं। पानी में, ठंडे पानी में ठंडा कच्चा दूध डालकर लस्सी बनाई जाती है और माता का भजन गाकर फिर वो छींटे बच्चों के ऊपर मारे जाते हैं तो माता फिर बच्चों की रक्षा करती है। माता का पूजन करने के बाद ही चूल्हा जलाया जाता है, उससे पहले चूल्हा नहीं जलाया जाता। और इस दिन दीपक भी ठंडा ही माँ को चढ़ाया जाता है, जलाकर दीपक नहीं माँ को चढ़ाया जाता। इस तरह से माता शीतला की पूजा की जाती है। माता शीतला ने सबसे पहले कुम्हारन को दर्शन दिए थे, तो इस दिन माता ने कुम्हारन को अपने चतुर्भुज रूप में दर्शन दिए थे। माता का एक हाथ वर मुद्रा में था, एक में झाड़ू था, एक में सूप था और एक में माता ने कलश पकड़ा हुआ था। इसलिए कई लोग आज मंदिर में झाड़ू और कलश का ठंडा पानी भरकर भी दान करते हैं। इससे भी माँ सब पर अपनी कृपा बरसाती है।
इस दिन जो पुरुष भाई हैं वो माता को नारियल चढ़ाते हैं, जिससे कि उनके कामकाज में बढ़ोतरी होती है और उनका व्यापार बढ़ता है और नौकरी में भी लाभ होता है। इस तरह से maa sheetla सबकी मनोकामना पूर्ण करती है। इस दिन को बासड़िया, बसौड़ा और शीतला ashtami के नाम से जाना जाता है। maa sheetla सब पर अपनी कृपा करे और अपनी कृपा बरसाती रहे, सबके बच्चों की रक्षा करे। जय maa sheetla.